नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक में इतिहास रच दिया है। जी हां, भारत के स्टार जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने पेरिस ओलंपिक दो हज़ार चौबीस में शानदार प्रदर्शन करते हुए सिल्वर मेडल जीता है। छब्बीस साल के नीरज ने नवासी पॉइंट पैंतालीस मीटर दूर भाला फेंककर दूसरा स्थान हासिल किया। इस उपलब्धि के साथ नीरज लगातार दो ओलंपिक में मेडल जीतने वाले भारत के तीसरे खिलाड़ी बन गए हैं। इससे पहले रेसलर सुशील कुमार और शटलर पी वी सिंधु ने लगातार दो ओलंपिक में मेडल जीतकर यह कारनामा किया था। वहीं पाकिस्तान के अरशद नदीम ने नया ओलंपिक रिकॉर्ड रचा है। अरशद ने बानवे पॉइंट सत्तानवे मीटर दूर भाला फेंककर नया ओलंपिक रिकॉर्ड बनाया और गोल्ड मेडल अपने नाम किया। उनके दो थ्रो नब्बे मीटर से ज्यादा के रहे, जो कि अद्वितीय है। वहीं ग्रेनेडा के एंडरसन पीटर्स ने अट्ठासी पॉइंट चौवन मीटर थ्रो के साथ ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। नीरज चोपड़ा की इस उपलब्धि पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया गौरवपूर्ण टिप्पणी भी है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि नीरज एक्सीलेंस का जीता जागता उदाहरण है। उन्होंने बार-बार अपनी प्रतिभा का परिचय दिया है। वहीं नीरज की मां ने भी कहा है कि हमारे लिए सिल्वर की बराबर ही गोल्ड मेडल है, जिसने गोल्ड जीता वह भी मेरा ही बेटा है। वहीं नीरज के पिता ने इस मेडल को विनेश फोगाट के जज्बे को समर्पित किया है। नीरज चोपड़ा के संघर्ष और समर्पण की कहानी भी कम प्रेरणादायक नहीं है। दो हज़ार दस में मात्र बारह साल की उम्र में नीरज ने जेवलिन थ्रो की शुरुआत की थी। पानीपत के एस ए आई सेंटर में अक्षय चौधरी नीरज के पहले कोच बने थे। अक्षय इस बात से प्रभावित थे कि नीरज इतनी कम उम्र में बिना किसी ट्रेनिंग के चालीस मीटर दूर जेवलिन फेंक लेते थे। इसके बाद नीरज ने पंचकुला के ताऊ देवीलाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में नसीम अहमद से ट्रेनिंग ली, जहां उन्हें स्टेमिना और एंड्योरेंस बढ़ाने के लिए लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग की ट्रेनिंग भी दी गई। नीरज ने पंचकुला में तीन बार के ओलंपिक चैंपियन जान जेलेनी की वीडियो देखकर उनकी स्टाइल की नकल करना शुरू किया। इसका असर यह हुआ कि नीरज का थ्रो पचपन मीटर से बढ़कर अड़सठ पॉइंट चालीस मीटर का हो गया। दो हज़ार बारह में लखनऊ में नीरज ने इस प्रदर्शन के साथ गोल्ड मेडल भी जीता था।